हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और अपने अपने कामों में व्यस्त होंगे। तो आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ Oreo modak की recipe. झटपट और आसान रेसिपी है, दो से तीन सामान से आपको घर में इजीली बन जाएगा। तो चलिए फटाफट से रेसिपी को शुरू करते हैं। तो उसके लिए हमने यहाँ पे लिया है एक पैकेट ओरियो बिस्किट। और बिस्किट में से जो सफ़ेद वाला पार्ट होता है ना, यानी क्रीम, इसको अलग कर लेंगे और बिस्किट को अलग कर लेंगे इस तरह से। तो सारे बिस्किट को इसी तरह से और क्रीम को अलग कर लेना है। तो यहाँ पे सारे क्रीम को अलग कर लिया है, इसको साइड में रखेंगे और मिक्सर जार लेंगे और हाथों से क्रश करते हुए सारे बिस्किट को इसमें डाल देंगे। और इसको एकदम फाइन पाउडर बनाना है, यानी इसको पीस लेना है। तो यहाँ पे इसको पीस लिया है। पीसने के बाद पे डाल के छान लीजिएगा। कई बार क्या होता है थोड़े बहुत रह जाते हैं कण, तो आप देख सकते हैं ये थोड़े से रह गए हैं, तो इसको हटा देंगे। और उसके बाद इसमें डाल देना है दो चम्मच मिल्क पाउडर। मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे ज़रूरी बात है, अगर आपको modak एकदम सॉफ्ट और नरम चाहिए तो आप दूध या दूध की मलाई से डो को लगाइएगा। यहाँ पे मैं लगा रही हूँ चॉकलेट सिरप से, तो इससे क्या थोड़ा सा हार्ड बनेंगे। अगर आप फ्रिज में इसको रखेंगे तो ये हाथ modak थोड़ा सा टाइट हो जाएगा। तो थोड़ा थोड़ा डाल के सिरप डाल के इसको डो को लगा लेंगे। तो एक साथ ही नहीं डालना है, धीरे धीरे करके डालना है। तो यहाँ पे हमने धीरे धीरे करके चॉकलेट सिरप को डाल के अच्छे से डो को लगा लिया है। डो मिश्रण हमारा एकदम तैयार है, ढक के साइड में रख देंगे। और वापस से मिक्सर जार लेना है, इसमें डालेंगे पंद्रह से बीस बादाम, बीस से पच्चीस किशमिश। किशमिश ज़रूर डालिएगा, इससे बाइंडिंग अच्छी आएगा मिश्रण में। और साथ ही में जाएगा दो चम्मच नारियल का बुरादा। और एकदम बारीक इसको पीस लेना है बिना पानी डाले हुए। तो यहाँ पे आप देख सकें किशमिश की वजह से अच्छा सा बाइंडिंग आ गया है। इसके बाद इसमें डाल देंगे हमने जो सफ़ेद वाला भाग यानी क्रीम को रखा था उसको डाल के वापस से एक बार मिक्सर को चला लेना है। और चलाने के बाद थोड़ा सा यहाँ पे इलायची पाउडर डाल दिया है। अगर साबुत इलायची आप डाल रहे हैं तो पहले ही डाल दीजिएगा, मेरे पास पाउडर था इसलिए बाद में ऐड की है। मिक्स कर दिया है, इसको किसी बर्तन में निकाल लेंगे। और निकालने के बाद छोटे छोटे बॉल्स इसके बना लेंगे इस तरह से। तो सारा बॉल्स बन के तैयार हो गया है, इसको साइड में रखते हैं। और हमने जो ओरियो का मिश्रण बना के रखा है इसको अच्छे से एक बार मिक्स कर लेंगे। और मिक्स करने के बाद यहाँ पे ले लिया है वो modak बनाने वाला mould. इसमें थोड़ा सा घी लगा देंगे ताकि modak आसानी से निकल जाए। और थोड़ा सा इसमें डालेंगे पिस्ता का कतरन और ओरियो का मिश्रण इस तरह से डालते हुए हाथों से इस तरह से बीच में हो कि हम सफ़ेद वाले भाग को रख सकें। और सफ़ेद वाले भाग को रखने के बाद थोड़ा सा और ओरियो का मिश्रण डाल के इस तरह से दबा देंगे और आप देख सकते हैं कितना प्यारा modak बनके तैयार हुआ है, देख सकते हैं। तो इसी तरह से सारे modak को बना लेना है। बहुत ही प्यारा सा बनके तैयार हुआ है। तो यहाँ पे सारे modak को हमने बना लिया है और बहुत ही आसान और झटपट बनने वाला रेसिपी है, कुछ ही सामानों से बनके तैयार हो जाता है। तो ये हमारा modak तैयार है। आप भी बनाइए और बप्पा को भोग लगाइए। आशा करती हूँ कि आज की सुपर टेस्टी रेसिपी आपको पसंद आई होगी। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिएगा और इसी तरह का वीडियो को देखने के लिए चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिएगा।